कहते हैं। तो एक तो नाम बोला इन्होंने, प्रोसेस बोला है और बेसिकली सब्जेक्ट्स बोला है, ठीक है। एनपीएस नाम से याद रख लेना, थियो हेमन साहब ने जो है ये बात की है। तो नेम्स, ठीक है, that is process and the subjects, इन तीन के आधार। नया दिन, नई बात और एक नई शुरुआत। नमस्कार, मेरा नाम है एच एस और लेकर आया हूँ Management एक इंट्रोडक्शंस। क्या होता है Management? वास्तव में Management देखा जाए तो एक व्यवस्था है किसी भी कार्य को करने की। यदि आपको कोई कार्य करना है, उसको आपको व्यवस्थित तरीके से उसको एग्जीक्यूट करना है, उसके टारगेट तक पहुंचाना है या पहुंचना है, वही Management है। तो Management में जो कार्य है उसकी व्यवस्था को देखा जाता है। बहुत ही सिंपल शब्दों में यदि कहा जाए तो भंडारे का आयोजन करना है आपको, और यदि आप उस भंडारे का आयोजन करना चाहते हैं तो उसका प्रसाद ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाना चाहते हैं, यही उस भंडारे का लक्ष्य होगा। तो यही है Management. तो भंडारे के आयोजन के लिए आप उस कार्य को अलग-अलग लोगों में बांट देंगे, ये हो जाएगी प्लानिंग। इसी तरीके से Management को हम समझ सकते हैं। तो Management बहुत सारे लोगों का एक तरीके से कार्य करने का तरीका हो सकता है। अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग कार्य, अ, करेगा और अंतिम लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करेगा। यही Management है, यही प्रबंधन है। हाँ, इस प्रबंधन, इस Management की व्यवस्था में एक व्यक्ति गाइड करेगा और उस व्यक्ति को हम प्रबंधक या मैनेजर कह सकते हैं। The person who manage the all things called manager. इस तरीके से Management को हम आसान भाषा में समझ सकते हैं। अब हम अपने कंटेंट्स की बात कर लेते हैं कि क्या होता है Management. क्या ये व्यवस्था, ये क्या सिस्टम्स पहली बार आया है? क्या ये कंसेप्ट शुरुआत में नहीं था जब मानव सभ्यता शुरू हुई? तो ये नवीन अवधारणा बिल्कुल नहीं है। This is not new concept, it's not new concept, it is started from the basically civilization of the humanism. मनुष्य का जब से सिविलाइजेशन शुरू हुआ है, जब से वो एक सभ्यता में रहना शुरू किया है, तभी से Management को करता आ रहा है। हाँ, एक सब्जेक्ट के रूप में शायद आप इसे पहली बार पढ़ रहे हैं और आज का जो Management है उसे हम मॉडर्न Management कह सकते हैं। इस प्रकार से Management आपके डेवलपमेंट से ही जुड़ा हुआ है, शुरुआत से। आपकी मदर भी आपके घर को मैनेज करती है, ये है Management, घर का Management. लेकिन यदि हम एक कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बात करें तो इसे हम एक आधुनिक Management कह सकते हैं। This is modern management. Modern management में काम व्यवस्थित और प्लानिंग के तहत किया जा सकता है या एक स्टेप्स के थ्रू किया जा सकता है। जैसे उसमें सबसे पहले प्लानिंग होगी। प्लानिंग के साथ हम जो है वो कार्य करने के लिए, कार्य करने के लिए जो भी हमें टारगेट अचीव करने हैं उसके लिए एक योजना बनाई जाएगी। एंड this योजना, दिस योजना and this concept is called planning. Plan करना, प्लान करने के लिए, उस लक्ष्य तक पहुँचने के लिए आपको कुछ कार्य करने वाले लोग चाहिएंगे, तभी तो उस कार्य को हम डिवाइड कर पाएंगे। That is staff, recruitment of staff. और ये सब एक ऑर्गेनाइजेशंस के तहत काम करेंगे, ठीक है, जिसका मुखिया मैनेजर हो सकता है। इस तरीके से मैनेजमेंट कई शब्दों का एक सामूहिक शब्द है, ऐसा हम कह सकते हैं। तो एक बड़ी व्यवस्था है, इस बड़ी व्यवस्था के अंतर्गत छोटे-छोटे सेगमेंट्स हो सकते हैं। उन छोटे-छोटे सेगमेंट्स को हम प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, स्टाफ, लीडर वगैरह वगैरह कह सकते हैं। अभी हम इसके फंक्शंस के अंतर्गत ये बातें और करेंगे। लोगों के द्वारा कार्यों का निष्पादन, जो लोग इसमें जुड़े हुए हैं, the staff that is connected in a organisations, they are working for a target, they are working for a specific object. अभी आप देखें, जैसे मैं एक example से देखें तो क्रिकेट की टीम, भारतीय क्रिकेट टीम जो है एक टीम वर्क है, और ये टीम क्या करती है, मैच को हारने की कोशिश करती है या जीतने की, आप निर्धारित करें। तो ये है मैनेजमेंट। तो टीम मैनेजमेंट ने डिसाइड किया है कि आज के मैच में के एल राहुल साहब नहीं खेलेंगे, तो ये हो गया उस टीम की रिक्वायरमेंट के आधार पर। ये फास्ट बॉलर खेलेगा क्योंकि आज उसकी रिक्वायरमेंट। तो टीम मैनेजमेंट ये भी डिसाइड करता है और एक सामूहिक लक्ष्यों को प्राप्त करने की कोशिश करता है जिसमें ह्यूमंस के एफर्ट्स लगते हैं, मनुष्य उस लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करेगा। प्लानिंग का निर्धारण करना ही, एग्जीक्यूशन करना ही मैनेजमेंट। कितनी सुंदर बात है, बहुत ही सिंपल तरीके से हम देख सकते हैं, ये आपके ऑप्शंस में आ सकते हैं। प्रबंधन का सामान्य अर्थ में देखा जाए तो व्यवस्था करना, भंडारे की व्यवस्था करना मैंने अभी आपको बता दिया है। और इस व्यवस्था में हम एक्सपर्ट लोगों को शामिल करेंगे। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि यदि आपको स्पेसिफिक टास्क पूरा करना है, कोई भी कार्य पूरा करना है, तो उस कार्य को पूरा करने के लिए आपको एक्सपर्ट की आवश्यकता होगी। जैसे आपको टीम का, आपको क्रिकेट मैच जीतना है, आपको टेस्ट मैच जीतना है और टेस्ट मैच की पिच जो है स्पिनर के लिए है, तो आपको स्पिन बॉलर्स जो है रिक्रूट करने होंगे। यदि फास्ट है तो फास्ट को रखना होगा, ठीक है। और भाई जैसे भाई पिच आपकी फास्ट है और आप स्पिन बॉलर को ले रहे हैं तो आप क्या अपने टास्क को पूरा कर पाएंगे? नहीं। तो संभावित लक्ष्यों को पूरा करना ही मैनेजमेंट है। तो ये तो हुई व्यवहारिक परिभाषा है, मतलब जो सामान्य भाषा में हम समझते हैं। अब एक्सपर्ट लोग इसके बारे में एक्सपर्ट कमेंट क्या कहकर चले गए। अब देखिए यहाँ इसको समझना है तो इसको समझने के लिए मैं एक example आपको बताता हूं कि ये let suppose, ठीक है, एक आपका कप है और इसमें मैंने कुछ इस तरीके से डॉट डॉट रख दिया। अब इसमें क्या है, तो ये डिपेंड करता है उस व्यक्ति पर। किसी व्यक्ति ने बोला कि ये मिल्क है, किसी व्यक्ति ने बोला कि भाई इसमें जूस है, किसी ने बोला कि इसमें सर वाइन है, रम है, ठीक है। तो भाई यदि चतुर होगा तो वो यहाँ पर रम कह देगा, ठीक है, एक बंदा बोलेगा बोला मिल्क बोलेगा, ठीक है, कोई जूस बोलेगा, कोई बोलेगा सर सिंपल इसमें पानी है। तो Management की डेफिनेशंस भी अलग-अलग एक्सपर्ट ने दी हैं और अलग-अलग एक्सपर्ट अपने-अपने नजरिए से उस डेफिनेशंस को बता रहा है। यहाँ पर फेयोल साहब जो इसके एक्सपर्ट हैं वो ये कहते हैं चीज़ों का पूर्वानुमान, फॉरकास्टिंग करना, उसके बेस पर प्लान बनाना, उसके बेस पर ऑर्गेनाइजेशंस बनाना और उनके बीच में कोऑर्डिनेशन, कंट्रोल, नियंत्रण ही प्रबंधन है। कितनी सिंपल भाषा दी है। हेनरी फेयोल साहब जो हैं बहुत ही खास व्यक्ति हैं और इन्होंने अपने 14 प्रिंसिपल के द्वारा इन Management के कार्यों को समझाने की कोशिश की है, जिसे हम अगले वीडियो में देखने वाले हैं। जल्दी ही आपके पास सामने होगा और उसे हम फट फटाक से एक झटके में याद कर लेंगे। Management के हिसाब से यदि देखा जाए तो अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग डेफिनेशंस दे रहा है और यहाँ पर ई एफ एल ब्रिज साहब क्या कह रहे हैं, वो ये कहते हैं उत्तरदायित्व और कर्तव्यों का सन्नी का समायोजन है। That is the basically the contribution of the work of the other other peoples. मतलब अलग-अलग व्यक्ति अपने कार्य को एग्जीक्यूट कर रहा है। जैसे मान के चलिए यहाँ पर टीम वन है, यहाँ पर टीम टू लगी हुई है, यहाँ टीम थ्री लगी है। अब टीम वन का काम है भंडारे के लिए ऑनियन लेकर आना, एक का काम है जो है वो टेंट की व्यवस्था करना, एक का काम है पानी की व्यवस्था करना, और ये हो जाएगा टीम वर्क। तो सब अपने अपने उत्तरदायित्व को पूरा कर रहे हैं। यही रिस्पॉन्सिबिलिटी को इफेक्टिवली तरीके से, रेगुलेटिंग तरीके से काम करना, नियमित तरीके से काम करना, ये है ब्रिज के अनुसार प्रबंधन का काम। इन प्रबंधन के कार्य में, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या-क्या शामिल होता है, उनकी कार्यविधि, उनकी व्यवस्था, उनकी अप्रोच। तो योजना को क्रियान्वित करने के प्रयोजन से उपयुक्त कार्यविधि स्थापित करना, अपनाना ही उत्तरदायित्व है। ठीक है, मतलब आपका ऑब्जेक्ट है स्पेसिफिक टारगेट और उस टारगेट के लिए आप क्या करोगे, एक रिस्पॉन्सिबल होकर एक काम करोगे, ये इसमें शामिल है। लेकिन कभी आप उसमें डाउन हो जाते हैं, ठीक है, तो आपको, ठीक है, कोई ना कोई लीडर चाहिए जो आपको क्या करे, मोटिवेट करे। तो अभिप्रेरण, that is motivations, performance, tasking, ठीक है, this all words is included the definition of management according to the Bridge साहब। तो ये बहुत ही थोड़ा इन्होंने अपने हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा बताने की कोशिश की है। पहले हमने सामान्य अर्थ सीखा, फिर हमने एक साइंटिफिक या हमने स्पेसिफिक तरीके से सीखा। और भी देख लेते हैं प्रबंधन क्या है, इफेक्टिव तरीके से कार्यों को पूरा करना और ताकि हम दक्षता के साथ उस लक्ष्य को पूरा कर सकते। कार्य को करने और क्रियाओं को पूरा करने एवं उद्देश्यों को प्राप्त करने से ही संबंधित है। तो कार्य करना मतलब टास्क, ठीक है। आप यदि हम मान के ऐसा कह सकते हैं कि आप अपने घर में बैठे हैं और आपको किसी एक जगह पर जाना है, जैसे मान के चलिए दिल्ली जाना है, तो दिल्ली जाने के लिए आप क्या करेंगे, आप ट्रांसपोर्टेशन का साधन लेंगे, तो ये भी क्या हो जाएगा, तो आप चीज़ों को मैनेज करेंगे। आप ट्रेन से जाएंगे तो ये भी कह सकते हैं एक Management हो गया। ये एक शॉर्ट टर्म Management हो गया। ठीक है, आपको कोई फैक्ट्री लगानी है, आपको चिप्स की फैक्ट्री लगानी है, तो आपको क्या चाहिए? रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल को मैनेज करने के लिए, अब रॉ मटेरियल मतलब हम देखेंगे आलू, और आलू जो है वो आपको मिलेगा कहां पर? आप स्थानीय स्तर पर भी ले सकते हैं, सब्जी वाले से ले सकते हैं, लेकिन आलू आप बल्क मात्रा में लेकर आएंगे तो आप वहां की स्पेशल मंडी से लेकर आएंगे ताकि आपकी मिनिमम कॉस्ट हो। तो ये हो जाएगा Management. और क्या है Management? थियो हेमेंस साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि Management में बहुत सारे शब्द शामिल हैं। Management का मतलब एक प्रबंधन के रूप में भी है, Management एक प्रोसेस भी है, और Management जो है एक विषय भी है। तो हम इस विषय की बात कर रहे हैं अभी। तो ये थियो हेमेन साहब का सोचने का तरीका, ही वॉज टॉकिंग अबाउट। अब आपको ऑप्शंस में यही दिया जा सकता है क्वेश्चंस में कि थियो हेमेन साहब जो है क्या नहीं कहते हैं। तो एक तो नाम बोला उन्होंने, प्रोसेस बोला है और बेसिकली सब्जेक्ट्स बोला है। ठीक है, एनपीएस नाम से याद रख लेना, थियो हेमेन साहब ने जो है ये बात की है। तो नेम्स, ठीक है, that is process and the subjects, इन तीन के आधार पर Management को समझाने की कोशिश की है उन्होंने। अब Management में बहुत सारे काम होते हैं और ये कार्य क्या हो सकते हैं, उन्हें कहते हैं Management के फंक्शंस। तो Management एक ब्रॉड शब्द है जिसमें कई छोटे-छोटे सेगमेंट शामिल होते हैं। वन इज प्लानिंग, कार्य को पूरा करने से पहले प्लान बनाना, उसके लिए एक संगठन बनाना, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाना, उस ऑर्गेनाइजेशन में लोगों का रिक्रूट करना ताकि वो लोग आएं और वो काम करें, उनको निर्देश देना, उनको निर्देश देना कि आपको ये काम करना है, आपको ये काम करना है। ठीक है, जैसे प्लानिंग है हमारा, आपका भंडारा है, प्लान करना है, आपका भंडारा है, भंडारा करने के लिए आप जो है, भंडारा करने के लिए आपकी एक ऑर्गेनाइजेशन होगी जो इस भंडारा को ऑर्गेनाइज कर रही है। इस भंडारे के लिए आपको स्टाफ को रिक्रूट करना होगा और वो स्टाफ, मतलब देखिए यहाँ पर तो जन सहयोग हो जाता है, लेकिन स्टाफ जो है वो क्या करेगा, अलग-अलग काम आप दे देंगे, उसको अलग-अलग निर्देश दे देंगे और उन निर्देश के अनुसार उनको नियंत्रित करना, इन सब चीज़ों को कहते हैं Management. तो Management में बहुत सारी चीज़ें प्रोसेस शामिल होती हैं, ये एक शब्द नहीं है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और इसी क्रम में हम अगले वीडियो को देखेंगे जिसमें हम फेयोल साहब के सिद्धांतों को देखने वाले हैं। नमस्कार।